नमस्कार दोस्तों, नमस्कार साथियों, आपके अपने यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से मैं आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करती हूँ। उम्मीद है कि आपको पिछली काव्य शास्त्र की वीडियो अच्छी लगी होगी और आपने उसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी किया होगा नए बंधुओं ने। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, हम एक सौ इक्कीसवां प्रश्न लेते हैं इसका। और काव्य शास्त्र से संबंधित कुछ प्रश्न हैं जिनका हम जिक्र कर रहे हैं प्रश्नोत्तर का, आपके काम आएंगे। अब तो दो ही दिन शेष रह गए। तो चलिए एक सौ इक्कीसवां प्रश्न देखते हैं। काव्य को प्रकृति की अनुकृति माना है, यानी कि प्रकृति की अनुकृति किसने माना है? यदि हम इसका उत्तर लें, या यहाँ से हमारी की कर लेते हैं, अगर हम इसका उत्तर लें तो अरस्तु ने माना है। उनका अनुकरण का सिद्धांत, उसी में उन्होंने काव्य को प्रकृति की अनुकृति माना है, अरस्तु आएगा इसका। उसके बाद अगला प्रश्न देख लीजिए, बाईसवां क्या कहता है? कविता प्रबल मनोवेगों का सहज उच्छलन है। उत्तर कॉलरिज, रिचर्ड्स, इलियट, वर्ड्सवर्थ। अगर इन सभी को लें हम तो हमारा उत्तर रहेगा इसमें ये वाला वर्ड्सवर्थ। ठीक है, उसके बाद चलिए आगे बढ़ते हैं, एक सौ तेईसवां प्रश्न देख लेते हैं। अरस्तु ने त्रासदी यानी कि नाटक के कितने अंग माने हैं? अब हमने पीछे भी पढ़ा था और प्लेटो ने कितने माने हैं ये भी पढ़ा था। तो अरस्तु के देख लेते हैं कितने अंग माने हैं इन्होंने। इन्होंने माने हैं छः, यानी कि ये आ जाएगा हमारा। ठीक है, अरस्तु ने कितने माने हैं? छः माने हैं। एक सौ तेईसवां प्रश्न हमारा। ठीक है, उसके बाद देखिए बायोग्राफिक लिटरेरिया के रचनाकार है। बायोग्राफी किसकी रचना है? बायोग्राफी लिटरेरिया। अब इसका उत्तर देख लेते हैं हम, क्या है? इलियट, वर्ड्सवर्थ, कॉलरिज, ये इसकी कॉलरिज की रचना है। एक सौ पच्चीसवां प्रश्न अगला, कैथार्सिस का अर्थ क्या है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कैथार्सिस का अर्थ क्या है, यानी कि उसका अगर आप स्पष्टीकरण दो, अर्थ स्पष्ट करो, विस्तार करो तो क्या रहेगा? अब इसका रहेगा शुद्धिकरण। कैथार्सिस का मतलब शुद्धिकरण। आपने देखा होगा इस शब्द का प्रयोग चर्च वगैरह में उनमें भी ज़्यादा होता था। उसके बाद है लोजाइनस के ने कितने काव्य दोष माने हैं? जैसे हमने बात की थी, कुछ कवियों ने तीन प्रकार के काव्य दोष मांगे थे, फिर उसका आगे विस्तार किया था। इसी प्रकार जो पाश्चात्य काव्यशास्त्री है उन्होंने भी काव्य दोष दिए हैं। तो इनकी यदि हम बात करें तो इन्होंने तीन प्रकार के काव्य दोष माने हैं, उत्तर रहेगा। अरस्तु के परवर्ती व्याख्याकारों ने विरेचन का अर्थ नहीं किया है। क्या नहीं किया है? अलग अलग अर्थ बताए, जो उनके बाद आए उन्होंने उसी सिद्धांत को जो है वो उसका विश्लेषण किया, आलोचन किया, तो उसी पर जो है ना वो उन्होंने विरेचन का अर्थ तीन है, चार है, चार में से तीन नहीं है उनके और एक है। क्या नहीं बताया है देखना है हमें।
एक सौ सताईसवें का उत्तर रहेगा हमारा धर्म परक भी था, नीति परक भी था। अगला देखते हैं, और कला परक भी था। ये अर्थ परक नहीं था, ये ध्यान दीजिए, ये नहीं आएगा इसमें अर्थ परक, ठीक है, द उत्तर रहेगा। उसके बाद है पेरियुप्सिस, पेरिइप्सुस के रचयिता कौन है? पेरियुप्सिस किसकी रचना है? यदि हम देखें तो ये रचना है लोजाइनस की, तो बी उत्तर आएगा इसका। प्लेटो और अरस्तु के बाद तीसरा महत्वपूर्ण नाम पाश्चात्य काव्य शास्त्री किसका है? यदि सबसे पहले तो हम बात करते हैं प्लेटो की, फिर अरस्तु की करते हैं जो उनका शिष्य था, और ये कहते हैं कि उनके बाद यदि किसका, किसी का स्थान आता है तो वो कौन है? वो स्थान है लोजाइनस का, यानी कि ये दया आ जाएगा इसका। लोजाइनस ने उदात, उदातवाद का सिद्धांत किसका है, ये ध्यान रखना, लोनजाइनस, और ये है हमारा उदात। अब इनको किसी भी तरह जोड़ो, इससे जोड़ के याद कर लो ताकि आप भूलो ना। एक सौ तीसवें प्रश्न का उत्तर रहेगा ब, पांच प्रकार के जो है उन्होंने स्रोत माने हैं। उसके बाद एक सौ इकतीसवां देख लेते हैं क्या है। विरेचन सिद्धांत के प्रवर्तक कौन है, यानी कि विरेचन का सिद्धांत किसने दिया? विरेचन का सिद्धांत अभी हमने पीछे भी पढ़ा था, अरस्तु ने दिया था। लोनजाइनस के अनुसार काव्य दोष नहीं है। बा, बा, वागाडंबर, बाल्यता, भावाडंबर, अभिजात पदरचना। द अभिजात पद रचना है, इसको वो काव्य दोष नहीं मानते लोनजाइनस। अगला देखिए, त्रासदी का अंग नहीं है। त्रासदी ये तो समझ आ गया होगा आपको, नाटक को त्रासदी कहा गया। उसका अंग चरित्र, कथानक, मंगलाचरण और विचार। अगर इन चारों को देखें तो इसमें जो है मंगलाचरण इसका अंग नहीं है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये भी, नाटक का या त्रासदी का, इसकी जगह नाटक भी दिया जा सकता है, उसका महत्वपूर्ण अंग नहीं है। मंगलाचरण जो है वो उसका महत्वपूर्ण अंग नहीं है। चलिए आगे देखते हैं, एक सौ पैंतीसवां प्रश्न क्या कहता है। ठीक है, एक सौ तैंतीस हमारा हो गया, एक सौ चौंतीसवां आएगा। एक सौ चौंतीसवें का देख लेते हैं। लिरिकल वेलेड्स के रचनाकार कौन है? इलियट, रिचर्ड्स, वर्ड्सवर्थ, कॉलरिज। अगर इसके, इनके रच, इसके रचनाकार की यदि हम बात करें तो ये रहेगा हमारा इलियट, ठीक है। उसके बाद कल्पना मानव मस्तिष्क की बिंब विधायनी शक्ति है मानते हैं, कौन मानते हैं? कल्पना को मानव मस्तिष्क की बिंब विधायनी शक्ति कौन मानते हैं? इससे पहले कि मैं इसका उत्तर दूं, एक बार हमारे जो नए मित्र आए हैं उनसे अनुरोध है कि वो चैनल को सब्सक्राइब जब करें तो बेल आइकन दबाना मत भूले और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करो ताकि जो भी नोटिफिकेशन आती है वो आपके काम आए। और सिर्फ ये दो दिन के लिए ही नहीं है हमारा चैनल, आपका जैसे पेपर आएगा मैं पेपर भी डालूंगी इस पर, और उसके बाद आपका आगे स्क्रीनिंग भी आना है, हम लगातार चलते रहेंगे इस पर, तो आप साथ में बने रहे। ये नहीं कि भाई दो दिन देखना और उसके बाद हमें भूल जाना है, तो ये ध्यान रखिए, आपकी नॉलेज बढ़ेगी पढ़ते रहोगे तो आप। आगे देखिए हम अगला प्रश्न करते हैं और मुझे उम्मीद है कि आप प्रैक्टिस पेपर वगैरह और model test paper वगैरह भी कर रहे होगे और बहुत कुछ है इस चैनल पे आपके लिए। पिछली वीडियो भी आप देखोगे आपको बहुत सारे टॉपिक मिलेंगे। अभी मैं कमेंट्स बॉक्स में देख रही थी कि कुछ बंधुओं ने लिखा एनसीईआरटी की, एनसीईआरटी की मुझे आज बनानी थी, किसी कारण से मैं बना नहीं पाई। उम्मीद करूंगी कि लास्ट मोमेंट तक मिले आपको चाहे, लेकिन कल तक ज़रूर मिल जाएगी। पेपर आपका परसों है, उसको आप एक घंटे डेढ़ घंटे की वीडियो है तो उसको आप देख सकते हो। कल कोशिश करेंगे उसको अवश्य डाल दें। एक सौ चौंतीसवें प्रश्न का उत्तर आपको मिल गया। एक सौ पैंतीसवां देख लेते हैं। कल्पना मानव मस्तिष्क की बिंब विधायनी शक्ति है मानते हैं, कौन मानते हैं? एक सौ पैंतीसवें प्रश्न का उत्तर हमारा रहेगा कॉलरिज मानते हैं, ब उत्तर रहेगा, ये नहीं कि ये, ठीक है। आगे बढ़ते हैं एक सौ छत्तीस की ओर। देखिए मैं इसको बहुत एक्सप्लेन करके करवाना चाहती हूँ, लेकिन समय कम है इसलिए हम इस पे को ऐसे ही कर रहे हैं। आ, कोशिश करूँगी मुख्य मुख्य टॉपिक पर इस वीडियो के अंत में आपको मैं बता दूँ, उसमें मैं बताऊंगी आपको, ध्यान से देखना, पूरा वीडियो देखना तभी बात बनेगी। और अंत में हम बात करेंगे गोड़ी रीतियों की, तीनों रीति तीनों गुण और मुख्य मुख्य बारह दोष की बात करूंगी मैं अंत में। जल्दी जल्दी आपको छोटी सी वीडियो में इसके बाद बताऊंगी, ध्यान से देखना, बहुत फायदा होगा आपको उससे। एक सौ छत्तीसवां प्रश्न और उसका उत्तर यदि हम ले, चित्रकार अथवा किसी भी अन्य कलाकार की ही तरह कवि भी अनुकर्ता है, कथन किसका है? अब बिल्कुल है ये बात भी, कुछ लोग तो कवि को भगवान का दर्जा भी दे देते हैं कि वो भगवान जो है वो मनुष्य घड़ता है और कवि जो है वो कविता घड़ता है। तो अलग-अलग विचारों, अलग-अलग लोगों के अलग-अलग विचार है। तो इसमें ये विचार है हमारा अरस्तु का ही विचार है, वह उत्तर रहेगा इसका। आम आदमी की भाषा अथवा ग्रामीण भाषा के पक्षधर थे, कौन थे? आम आदमी, बहुत सारे हमारे ऐसे कवि और विद्वान हैं जो आम बोलचाल की भाषा को महत्व देते थे और वो बहुत बड़े-बड़े साहित्यिक शब्दों में विश्वास नहीं करते थे। तो इसका उत्तर जो है वो वर्ड्सवर्थ रहेगा, ये ब उत्तर रहेगा इसका। उसके बाद अगला देख लेते हैं एक सौ अड़तीसवां प्रश्न क्या है? कविता को भावों को सहज उच्छलन नहीं माना है, भावों का सहज उच्छलन नहीं है, उसके लिए विशेष प्रयत्न और विशेष प्रयास करना पड़ता है, ऐसा हमारे इन कवि ने कहा है। और ये इस कवि का नाम जो है वो इलियट है, ठीक है। उसके बाद मूलतः दार्शनिक और सौंदर्य शास्त्री है, नीचे चार ऑप्शन में से एक दार्शनिक और सौंदर्य शास्त्री रहे हैं जिनका जिक्र हुआ है, तो ये नाम आता क्रोचे का, ध्यान रखना, क्रोचे का जिक्र बहुत बार आता है। वे एक दार्शनिक और सौंदर्य शास्त्री दोनों ही थे। उसके बाद अगला आता है हमारा प्रश्न एक सौ चालीसवां, परंपरा और व्यक्ति प्रज्ञा निबंध के लेखक कौन है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, परंपरा और व्यक्ति प्रज्ञा निबंध के लेखक कौन है?
ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है हमारा। देख लेते हैं उत्तर क्या है इसका। उत्तर रहेगा हमारा इसका इलियट है, सह है इसका उत्तर इलियट है इसके। उसके बाद अगला है अभिव्यंजना सिद्धांत के प्रवर्तक है। अभिव्यंजना सिद्धांत किसने दिया? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है हमारा। और ये दिया कालरिज ने, कालरिज अभिव्यंजना सिद्धांत देने वाले। ये पाश्चात्य काव्य शास्त्रियों की बात हो रही है यहाँ पे। एक सौ बयालीसवां प्रश्न, कविता कवि व्यक्तित्व की अभिव्यक्ति नहीं है, व्यक्ति के पलायन है कथन किसका है? कविता कवि व्यक्तित्व की अभिव्यक्ति नहीं है, अपितु क्या कहता है वो व्यक्तित्व से पलायन है, तभी वो कविता करता है। और ये एक सौ बयालीसवें प्रश्न का यदि हम उत्तर ले तो ये कथन भी इलियट का ही है, ए रहेगा। उसके बाद एक सौ तिरतालीसवां प्रश्न देख लेते हैं। क्रोचे के अभिव्यंजना सिद्धांत को किस भारतीय आचार्य ने सिद्धांत से जोड़ा है? भारतीय आचार्य का क्रोचे के सिद्धांत का यदि हम जिक्र करें तो कुंतक है वो जिन्होंने इसको भारतीय आचार्य के ने जिन्होंने इसको सिद्धांत से जोड़ा है, कुंतक का नाम आता है इसमें। उसके बाद एक सौ चौवालीसवां देख लेते हैं, द कॉकटेल पार्टी काव्य के लेखक कौन है? कॉकटेल पार्टी किसने लिखी? ये हमारा जो काव्य संग्रह है, ड्राइटन ने, रिचर्ड ने, वर्ड्सवर्थ ने या इलियट ने? अब एक सौ चौवालीसवें प्रश्न का यदि हम उत्तर देखें तो वो रहेगा द. इन्होंने अगला देख लेते हैं हम, द क्या है इसका ऑप्शन, अमरीकी टी एस इलियट नहीं, एक सौ पैंतालीसवां आ जाएगा ये तो। एक सौ चौवालीसवां प्रश्न था हमारा कि ये इलियट आएगा, ठीक है। उसके बाद एक सौ पैंतालीसवें प्रश्न की बात करते हैं, टी एस इलियट मूलतः कहाँ के थे? टी एस इलियट जो थे वो मूलतः कहाँ के थे? अमेरिका के थे वो। इसका उत्तर रहेगा ये द. उसके बाद फोर्टी सिक्स देख लेते हैं, नई समीक्षा के जनक माने जाते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये भी। नई समीक्षा के जनक किसे कहा जाता है? नई टी एस इलियट को ही नई समीक्षा के जनक कहा जाता है। उसके बाद अगला प्रश्न देख लीजिए, एस्थेटिक पुस्तक के रचयिता कौन है? कोलरिज, क्रोचे, रिचर्ड्स या इलियट? इस प्रश्न का उत्तर हमारा रहेगा एक सौ अड़तालीसवां प्रश्न, और इसका उत्तर देख लेते हैं हम, द वेस्ट ना ऊपर वाला था। एस्थेटिक पुस्तक के रचयिता कॉलरिज, क्रोचे, रिचर्ड, इलियट, और इसका उत्तर रहेगा ब, यानी कि क्रोचे है इसके लेखक। अगला है द वेस्टलैंड के रचयिता कौन है? इलियट, ड्राइटन, रिचर्ड और कॉलरिज। इनमें से अगर हम देखें तो इलियट आएगा, इसका भी इलियट की रचना है। उसके बाद अगला देख लीजिए, अभिव्यंजनावाद को भारतीय वक्रोक्ति का विलायती उत्थान माना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये वाला हमारा। अभिव्यंजनावाद को भारतीय वक्रोक्ति का उत्थान विलायती उत्थान माना है, और इसका उत्तर रहेगा रामचंद्र शुक्ल जी का मानना है ऐसा।
द सेक्रेट वुड के रचयिता कौन है? Eliot, Wordsworth, Richard Dryden. The Sacred Wood ये भी रचना काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इनके, इसके रचयिता का नाम टी एस इलियट यानी कि ए आएगा इसका, ठीक है। उसके बाद अगला देख लेते हैं, एक सौ इक्यावनवा प्रश्न क्या कहता है? सहजानुभूति अभिव्यंजना को आंतरिक प्रक्रिया मानते हैं। कॉलरिज, वेनेदिता क्रोचे, क्रोचे का पूरा नाम है, ध्यान देना, वेनेदिता क्रोचे थे एक, वैसे क्रोचे क्रोचे नाम से हम पढ़ते रहते हैं, कई बार नाम ही पूछ लिया जाता है तो गड़बड़ हो जाती है, और ये इसमें इसका एक सौ इक्यावन का उत्तर भी हमारा यही रहेगा। उसके बाद एक सौ बावन, काव्य जीवन की आलोचना है ऐसा मानते हैं, यानी कि काव्य को जीवन की आलोचना मानने वाले विद्वान कौन से? मैथ्यू अर्नाल्ड है जो काव्य को जीवन की आलोचना मानते हैं, ए ऑप्शन रहेगा। नई समीक्षा के समीक्षक कौन है? ये भी इम्पोर्टेंट प्रश्न है और इसका उत्तर रहेगा ब्लैकमूर, क्लिंथ, ब्रुक्स, रेशम वारेन, एक तथा तीन। अच्छा, इसके ऑप्शन इस तरह के है, दो क्लिंथ तो जरूर है, यानी कि दो तीन, तीसरा है हमारा रेशम और चौथा है वारेन, तो तीन भी है और चार भी है, ये भी जरूर है। एक सौ तिरपन हम यदि दें, हाँ सभी आ जाएगा इसका, the the में से भी दे रखा है तो सभी आ जाएगा, ये सभी है। उसके बाद अगला एक सौ चौवनवा देख लेते हैं क्या है। मनोविज्ञान, मनोवैज्ञानिक आलोचक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है एक सौ चौवन में, ये ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है एक सौ चौवन। मनोवैज्ञानिक आलोचक इनमें कौन है? आई ए रिचर्ड जो है वो मनोवैज्ञानिक आलोचक है, ए ई उत्तर रहेगा इसका, ठीक है। एक सौ चौवनवे प्रश्न का उत्तर है। एक सौ पचपनवा जो है, मलार्मे और वेलेरी मूलतः कहाँ के, किस तरह के जो है वो कवि या विद्वान रहे हैं? प्रतीकात्म, प्रतीकवादी है, बिंबवादी है, स्वच्छंदवादी है या मार्क्सवादी है? और एक सौ पचपन में का हमारा उत्तर रहेगा प्रतीकवादी है, प्रतीकों का सहारा लेते हैं। उसके बाद अगला देख लीजिए, स्वच्छंदवाद का, स्वच्छंदवाद की विशेषता नहीं है। अब नहीं वाले प्रश्न थोड़े ध्यान से करने के होते हैं, जब हम बहुत सारे करते हैं तो कई बार नहीं वाले ध्यान नहीं रहता, पहला दिखता है हम उसको नहीं में कर लेते हैं, बाद में देखते हैं अरे ये भी नहीं है, और फिर देखते हो ये तो गलत हो गया, नहीं पूछा हुआ था। तो इसको थोड़ा ध्यान से करते हैं, जो नहीं वाले प्रश्न हैं उनको बड़े ध्यान से करने की आवश्यकता होती है। विद्रोह की प्रवृत्ति, कल्पना का प्राधान्य, व्यक्तिवाद और यथार्थवादिता। देखिए विद्रोह की प्रवृत्ति, कल्पना का प्राधान्य और व्यक्तिवाद, तीन चीजें जो है ना वो कहीं ना कहीं एक दूसरे से छूती है। लेकिन चौथी की यदि हम बात करें यथार्थवादिता, कल्पना और यथार्थ का तो कोई लेना देना नहीं है, तो इसलिए द ऑप्शन रहेगा इसका। उसके बाद प्रश्न नंबर एक सौ सत्तावन, कौन मार्क्सवादी आलोचक नहीं है? और इसका उत्तर रहेगा जॉन ड्राइटन जो है वो मार्क्सवादी। माओत्से सुंग, जॉर्ज लुचाब और कार्डवेल। माओत्से तुंग और जॉर्ज लुकाज तो आपने पहले पढ़ा भी होगा, ये मार्क्सवादी है, सिर्फ इसमें जॉन ड्राइटन है वो मार्क्सवादी नहीं है। उसके बाद एक सौ अठावनवा प्रश्न देख लेते हैं, मार्क्सवादी आलोचक नहीं है, फिर वही आ गया, इनमें मार्क्सवादी आलोचक नहीं है। प्लेखानोव, क्रिस्टोफर कोडवेल और राल्फ फॉक्स वर्ड्सवर्थ, इनमें नहीं है, देखना है हमें, ध्यान देना, नहीं है तो इसमें आ जाएगा हमारा उत्तर वर्डसवर्थ का। उसके बाद प्रिंसिप प्रिंसिपल्स ऑफ लिटरेरी क्रिटिसिज्म के रचनाकार कौन है? बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत बार आती पेपरों में, बहुत ही इंपॉर्टेंट रचना है ये, और इसके रचनाकार है आई ए रिचर्ड्स, यानी कि ए उत्तर रहेगा ये, ठीक है। उसके बाद देख लेते हैं अगला एक सौ साठवां प्रश्न, स्वच्छंदवाद वादी कवि नहीं है। कोलरिज, शैली, कीट्स और जॉर्ज लुकाज, इनमें स्वच्छंदवादी नहीं है। तीन इसका मतलब स्वच्छंदवादी है और एक स्वच्छंदवादी नहीं है, तो उत्तर रहेगा जॉर्ज लुकाज जो है वो स्वच्छंदवादी नहीं है, उत्तर रहेगा इसका द, ये वाला उत्तर रहेगा जॉर्ज लुकाज, ठीक है। उसके बाद एक सौ इकसठवां देख लेते हैं, मूल्य सिद्धांत के प्रवर्तक कौन है? मूल्य सिद्धांत किसने दिया? एक सौ इकसठवां प्रश्न हमारा, और इसका उत्तर रहेगा रिचर्ड ने, यानी कि है। उसके बाद अगला देख लीजिए एक सौ बासठवां प्रश्न, अस्तित्ववादी नहीं है, इनमें कौन सा एक कवि है जो अस्तित्ववादी नहीं है? और उत्तर रहेगा मलारमे, यास्पर्स, पोल्टिलिस, सार्त्र, यानी कि मलारमे जो है वो अस्तित्ववादी कवि नहीं है। निम्न कौन सा बिंबवादी लेखक नहीं है, यानी कि बिंबों का सहारा लेने के लिखने वाला लेखक नहीं है। और इसका उत्तर जो है हमारा वो रहेगा रॉबर्ट पेन, यानी कि द ऑप्शन रहेगा, ठीक है। बाकी सब जो है वो क्या है, बिंबवादी है। चौसठवें का देख लीजिए, प्रतीकात प्रतीकवादी रचनाकार नहीं है, बाल्देयर, वर्ले, रैम्बो रैम्बो और एफ आर लिविस। अब कौन से नहीं है देख लेते हैं इसके एक सौ चौसठवां, और इसका उत्तर रहेगा एफ आर लिविस, यानी कि दी द ऑप्शन, ठीक है, ये रहेगा। वस्तुनिष्ठ समीकरण का सिद्धांत, यानी कि वस्तुनिष्ठ समीकरण का सिद्धांत किसने दिया? सीधी सीधी यदि हम बात करें और उत्तर रहेगा टी एस इलियट ने दिया, तो बी ऑप्शन रहेगा, ठीक है। उसके बाद अगला है छियासठवां प्रश्न, अस्तित्ववादी की विशेषता नहीं है, यानी कि कौन सी ऐसी विशेषता है जो अस्तित्ववादी की नहीं है, ठीक है, देख लेते हैं।
अजनबीपन, एकांतिकता, सामाजिकता, विशृंखलता। तो अब आप इन सारी चीज़ों को पढ़ के देखो तो आपको पता लगेगा कि सामाजिकता नहीं है, क्योंकि वो लोग और सारी चीज़ों में विश्वास करते हैं, सामाजिकता में विश्वास नहीं करते। उसके बाद अगला प्रश्न देख लेते हैं, नई समीक्षा के समीक्षक नहीं है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई नई समीक्षा के समीक्षक पूछ लिया जाता है, यहाँ तो नहीं पूछा है, तो नहीं में यदि हम दे तो क्या आएगा, कांट जो है वो नहीं है, the option रहेगा। डब्ल्यू के विमसार्ट भी है, जॉन क्रोरेम्स भी है, कलीथ बुरक्स भी है, सिर्फ ये है हमारे जो the option रहेगा, ये नहीं है। उसके बाद अगला प्रश्न देख लेते हैं, कांट के बाद आगे बढ़ते हैं, कौन नहीं है, कांट नहीं है जो नई समीक्षा के समीक्षक है। एक सौ अड़तालीसवां प्रश्न, निर्व्यक्तिकरण सिद्धांत है, कौन सा सिद्धांत है जिसको निर्व्यक्तिकरण सिद्धांत कहते हैं, और यह बात किसने दी, यह इलियट ने दी, तो ऑप्शन रहेगा इसका ए। उसके बाद है the new criticism पुस्तक के लेखक कौन है, न्यू क्रिटिसिज्म पुस्तक जो है वो जॉन क्रोरेम्स की है, ए ऑप्शन रहेगा। एक सौ सत्तरवां देख लेते हैं, ये एक सौ सत्तरवां प्रश्न भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या है इसमें छुपा हुआ। प्रश्न नंबर एक सौ सत्तर, उत्तर संरचनावाद का जन्म हुआ है, कहाँ से हुआ है, फ्रांस से या जर्मनी से या रूस से या अमेरिका से। तो ये अगर हम इस प्रश्न को ले उत्तर संरचनावाद, तो इसका जन्म हुआ है फ्रांस से, ठीक है। एक सौ सत्तर प्रश्न अब देख लेते हैं, एक सौ इकहत्तरवें प्रश्न में क्या है, इम्बी गुड्डी नई समीक्षा में इस शब्द के प्रवर्तक है, कौन है इस शब्द के प्रवर्तक, Alan Tass, William Empson, Robert Penn Warren, John Crow रेस। तो अब इसका यदि हम उत्तर ले एक सौ इकहत्तरवें का, तो इसका ऑप्शन रहेगा ब विलियम एम्पसन, उसके ये रहेगा एक सौ इकहत्तरवें का उत्तर है ब, ठीक है, ये ब उत्तर है। उसके बाद एक सौ बहत्तरवां प्रश्न देख लेते हैं, उत्तर आधुनिकतावादी चिंतन नहीं है, उत्तर आधुनिकतावादी चिंतन कौन सा नहीं है, Francois Lyotard, Fredric Jameson, Baudrillard, F R Lewis. अगर इस प्रश्न के उत्तर की बात करें तो उत्तर रहेगा इसका एफ आर लिविस, यानी कि the option रहेगा। उसके बाद आगे देखते हैं क्या है, विलियम एम्पसन के कितने प्रकार है, विलियम एम्पसन कितने प्रकार का माना है यहाँ पे, और उत्तर रहेगा हमारा सात प्रकार का माना है, सही ऑप्शन रहेगा। उसके बाद मिथकीय समीक्षा का सबसे समर्थ प्रवक्ता है, मिथकीय समीक्षा का सबसे समर्थ प्रवक्ता है, और एक सौ चौहत्तरवें प्रश्न का उत्तर देखते हैं हम क्या है इसका सबसे नार्थप फ्राई, ये ए उत्तर रहेगा एक सौ चौहत्तर में का। और फिर अगले आगे देखते हैं, मैं अंत की ओर बढ़ रही हूँ। एक सौ अस्सी प्रश्नों की सीरीज थी हमारी ये, उम्मीद है कि आप इसको पसंद कर रहे होगे और आपके काफ़ी काम आएगी। एक बार फिर कहती हूँ, जिन हमारे भाई बंधुओं ने सब्सक्राइब नहीं किया है कर लें, आराम से कर ले, कोई बात नहीं है, लेकिन बेल आइकॉन पे जाना मत भूले और ऑल नोटिफिकेशन ऑन करके रखें, क्योंकि भविष्य में आपके काफ़ी लाभदायक चीज़ें होंगी। नोटिफिकेशन आएगा तभी आप फ़ायदा उठा पाओगे। और वीडियो देखते रहिए, तैयारी में लगे रहिए। आगे देखते हैं हम एक सौ पचहत्तरवां क्या आता है प्रश्न हमारा। एक सौ पचहत्तरवां के, के छिपा है इसमें क्या है भाई? सार्वभौम मूर्त विधान नई समीक्षा में इस शब्दावली के प्रयोग करता है। इस शब्दावली के प्रयोगकर्ता कौन है? एक सौ पचहत्तरवां यदि प्रश्न हम ले तो इसके प्रयोगकर्ता है डब्ल्यू के विमसाट, यानी कि उत्तर आएगा हमारा ए इसका, ठीक है। उसके बाद एक सौ छिहत्तरवां प्रश्न ले लेते हैं। अजनबीपन किस काव्य धारा की विशेषता है, यानी कि अजनबीपन किसे कहते हैं? एक सौ छिहत्तरवें प्रश्न की बात और इसका उत्तर रहेगा अस्तित्ववाद को दूसरे शब्दों में यदि कहें तो अजनबीपन कहते हैं अस्तित्ववाद को, ये the option रहेगा एक सौ छिहत्तर का। और उसके बाद अगला एक सौ सतहत्तर की तरफ बढ़ते हैं। एक सौ सतहत्तरवां प्रश्न क्या कहता है? मित शब्द कहाँ का है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मित शब्द कहाँ का है? एक सौ सतहत्तरवां प्रश्न देख लेते हैं। तो एक सौ सत्तरवें प्रश्न में क्या छुपा हुआ है कि मित शब्द कहाँ का है? यूनानी का है, रोमानी का है, चीनी का है या जापानी का है? अब इस मित शब्द की यदि हम बात करें तो यह यूना, यूनानी भाषा का है, क्योंकि आपने देखा होगा ये हमारे बहुत सारे विद्वान ऐसे हैं जो यूनान से निकले हैं, तो इसलिए यूनानी दार्शनिकों का बहुत बड़ा महत्व है इनमें। प्रश्न नंबर एक सौ सतहत्तर तो कहाँ का आ जाएगा? यूनान का ए ऑप्शन रहेगा। एक सौ अठहत्तर, अजनबीपन किसकी रचना में नहीं मिलता? कौन से ऐसे हैं जो अजनबीपन को लेकर नहीं आते? हमारे लेखकों की बात है यहाँ पे। एक सौ अठहत्तरवां प्रश्न और उत्तर रहेगा हमारा इसका कीट्स the, ठीक है। उसके बाद है एक सौ उनासीवां प्रश्न और इसको देख लेते हैं, इसका क्या है? कल्पना सिद्धांत के प्रवर्तक हैं, यानी कि कल्पना सिद्धांत किसने दिया था, मतलब ये कहने का कल्पना सिद्धांत के यदि प्रवर्तक की हमें बात करें एक सौ उनासीवें प्रश्न की बात, तो इसका उत्तर रहेगा सैमुअल कॉलरिज, यानी कि कॉलरिज। एक सेवन टाइम्स ऑफ एम्बिगुइटी के रचनाकार कौन है? बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी, और इसका उत्तर जो है हमारा रहेगा विलियम एप्सन, ब उत्तर है, ठीक है। उसके बाद अगला देख लेते हैं क्या छुपा हुआ है अगले प्रश्न में।
अंतर्विरोध यानी कि पैराडॉक्स शब्द के अंग्रेजी नई समीक्षा के प्रस्तुत करता है कौन, किसने की है इसकी नई समीक्षा? और ये हमारा रहेगा सेवन टाइम्स ऑफ एम्बिगुइटी के रचनाकार है विम्बाट विमसाट है, विलियम एप्सन है, ब्लैकमर है, रॉबर्ट पेन वारेन है। 180वें प्रश्न का उत्तर रहेगा विलियम एप्सन, ये देखिए विलियम एम्पसन वह उत्तर रहेगा। तो इस प्रकार ये 180 प्रश्न उत्तर की सीरीज थी। उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी, आपको इससे लाभ मिला होगा। मैंने बात की थी आपको कि उसके अंत में मैं आपको मोटी मोटी दो तीन बात बताऊंगी, गुण और रीति और उससे संबंधित और काव्य दोष से संबंधित। तो थोड़ा सा बात कर लेते हैं उसकी, वैसे ही बात करूँ तो उम्मीद है कि आपको समझ आएगी। सबसे पहले तो हम बात करते हैं गुण की। हिंदी में तीन प्रकार के गुण होते हैं, प्रसाद गुण, माधुर्य गुण और पहला तो हो गया हमारा प्रसाद गुण, दूसरा हो गया हमारा माधुर्य गुण और तीसरा हो गया ओज गुण। ठीक है, तो जहाँ भी हमारे रौद्र रस आ गया, विभत्स रस आ गया और तीसरा हमारा जो है वो ये इस प्रकार के जो रस आते हैं जिसमें जो उत्साह है और जोश की बात की गई हो और वो लड़ने के लिए तैयार हो या कुछ भी हो, इस तरह की जब बात होती है वहाँ आता है हमारा ओज गुण। और जो सामान्य कोई बातें की जाती है तो प्रसाद गुण आता है, जहाँ रति भाव होता चाहे किसी रूप में भी हो तो माधुर्य गुण आता है। इस प्रकार हमारे तीनों गुण होते हैं। इसी प्रकार रीतियाँ होती है और इसी प्रकार जो है वो आगे जाके गुण और रीति तो एक दूसरे से गुथे हुए हैं और आगे जाके फिर अलंकार, छंद वो सारे मैंने आपको समझा रखे हैं। तो उम्मीद है कि ये छोटी सी लास्ट में की गई बात भी आपको अच्छी लाभदायक सिद्ध होगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और लाइक करें, शेयर करें, आगे से आगे अपने मित्र बंधुओं के पास भेजें ताकि उनका भी भला हो सके। धन्यवाद।